नमस्कार दोस्तों, आपका VIMLA DEVI यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे सपने में नाभि में कमल का फूल खिलते हुए देखने का क्या मतलब होता है। यदि आप ऐसा स्वप्न देखते हैं तो वो क्या संकेत आपकी लाइफ में करता है, चलिए जानते हैं। ऐसा स्वप्न देखना शुभ मन माना जाता है। यदि ऐसा स्वप्न कोई प्रेग्नेंट लेडी ऐसा स्वप्न देखती है कि उसकी नाभि में कमल का फूल खिला हुआ है तो इसका मतलब है कि उसे उत्तम संतान की प्राप्ति होती है और होने वाली संतान उसकी आसानी पूर्वक हो जाती है। यदि कोई लड़का अपने स्वप्न में ऐसा स्वप्न देखता है तो उसे श्रेष्ठ पद की प्राप्ति होती है। यदि कोई औरत अपने स्वप्न में ऐसा स्वप्न देखती है तो उसे धन ला, धन का लाभ होता है। अतः स्वप्न में ऐसा स्वप्न देखता, देखना, कमल का फूल देखना बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है, या ये कहिए शुभाशुभ फल की प्राप्ति होने के संकेत है। अतः मेरी दी गई जानकारी आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।